भाई इस साल बायर्न म्यूनिख ने पूरा जिम्मा ले रखा है कि एंटरटेनमेंट की कमी नहीं होगी तो नहीं होगी। मैनेजर को हम जीतने के बाद चेक करेंगे, प्लेयर्स हमारे हारने के बाद एक दूसरे से लड़ेंगे, मुंह तोड़ेंगे, मुक्के चलाएंगे, सब करेंगे। भाई क्या चल रहा है बायर्न म्यूनिख के ड्रेसिंग रूम में? अब देखो आप कहोगे कि यार मोहक भाई मैड्रिड ने मैच जीत दिया, AC Milan ने मैच जीत दिया, आप यहाँ बायर्न म्यूनिख के बारे में बात कर रहे हो जबकि उनका मैच तो परसों था। भाई मैच परसों था लेकिन खबर तो कल आई है रात में। माने ने साने की गुद्दी पे लप्पड़ बजाए हैं और ऐसे वैसे नहीं बजाए हैं भाई, थूत जो है वो लाल कर दी है और थूत में इतने मुक्के मारे हैं कि जो होठ होता है वो फाड़ दिया है, खून निकल आया है। और ये सब मैं अपने मन से नहीं बता रहा भाई, ये स्काई रिपोर्ट कर रही है, ये आपका बी आर फुटबॉल रिपोर्ट कर रहा है, ये फुटबॉल डेली रिपोर्ट कर रहा है, जितने भी आपके रिलायबल सोर्सेज है सब ने ये चीज़ रिपोर्ट की है कि माने ने साने की बजा दी। और ये बजाने के बाद माने का करियर कहाँ जाएगा ये मुझे नहीं पता, क्योंकि देखो यार फुटबॉलिंग वर्ल्ड में आपने बहुत सारे इंसिडेंट्स होते सुने होंगे कि यार एक प्लेयर की अपने टीममेट से लड़ाई हो गई, ये हो गया, वो हो गया, लेकिन यार माने जैसा फिगर बायर्न म्यूनिख जैसे क्लब में ये सब काम कर रहा है, वो भी एक जर्मन प्लेयर के साथ, I don't see this. अब देखो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं इसके। अब क्या रीज़न था, साने ने कुछ बोला, माने ने कुछ बोला, एक दूसरे से अनबन पहले से चल रही थी, क्योंकि हम सबको पता है भाई माने का जो बायर्न म्यूनिख का भी टेन्योर चल रहा है ना वो बहुत ख़राब चल रहा है। माने ने सोचा नहीं होगा कि Liverpool छोड़ने के बाद उनको गेम टाइम कम मिलेगा, वो एज अ सब्सटीट्यूट होकर आएंगे। एंड अगस्त से लेकर अभी I think अक्टूबर में आखिरी गोल मारा था माने ने, उसके बाद से गोल कंट्रीब्यूशन दिया नहीं है। तो डेफिनेटली फॉर्म वाइज भी माने कॉन्फिडेंस लूज कर चुके हैं आपके फैंस का, और क्लब में भी थोड़ी बहुत तनातनी तो चल ही रही है क्योंकि मैनेजर चेंज हो चुका है। बहुत सारी चीज़ों के बीच में जब एक और चीज़ ऐसी आ जाती है कि आपको मैन सिटी ने पकड़ के रौंद दिया और आपकी चैंपियंस लीग की जो होप्स थी वो बिल्कुल क्रश कर दी हैं, उसके बाद अगर ऐसा रिएक्शन आएगा या फिर ऐसी रिपोर्ट आएगी तो कोई भी ड्रेसिंग रूम हेल्दी नहीं रहेगा। एंड यहाँ पर थॉमस टूकल के ऊपर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है कि अब वो इस, इस सिचुएशन में प्लेयर्स को हैंडल कैसे करते हैं। एंड अगर माने बायर्न म्यूनिख से अगली साल अलग होते हैं तो फिर क्या वो Liverpool वापस लौटे? क्योंकि सवाल सबसे बड़ा ये कि अगला जो डेस्टिनेशन होगा माने का वो होगी क्या। अब आप देख रहे हो बॉबी फर्मिनो जा रहे हैं Liverpool छोड़ के, तो क्या बायर्न म्यूनिख अगर यहाँ पर माने की सिचुएशन सॉल्व नहीं कर पाती है तो क्या Liverpool वापस लाना चाहेगी साडियो माने को? Because Liverpool की टीम में वो साडियो माने की कमी दिख रही है, लेकिन क्या Liverpool बैकफुट पे जाने को तैयार है यहाँ पर वापस से एक एजिंग प्लेयर को लाने के लिए? I don't think. But हाँ, अभी माने के सिचुएशन पर जो भी रिपोर्ट आएगी नहीं वो हमें पता चली जाएगी। लेकिन भाई कल रात में थी चैंपियंस लीग की हसीन रात, और रात नहीं भाई रंगीन रातें बना दी हैं कल AC Milan ने भी। Napoli, सोचो यार, मतलब तुमने, मैंने या किसी भी क्रिएटर ने ये, ये प्रिडिक्ट नहीं किया था कि AC Milan जो है Napoli से एक ही सीजन में दो तीन बार हारने के बाद Napoli को जो आपका फिक्सचर निकल गया उसके बाद दो बार हरा देगी, एक बार उनके होम पर फोर नील और एक बार अपने होम पर वन नील। और सोचो यहाँ पर जो पहला लेग था वो मिलान में खेला गया, सैन सीरो में खेला गया, एंड भाई Napoli को खेलने का मौका नहीं दिया। Milan were very good, Milan ने सेकेंड हाफ में भी डोमिनेट किया, एंड वो एक जो कमी है ना विक्टर ओसिमेन की, वो साफ साफ दिखाई दे रही थी कल, क्योंकि आपका किव-, किविचा कवकशेलिया भी जो है वो बिना ओसिमेन के उतना लीथल नहीं था। And Milan came with a plan. Milan ने चैनल्स क्लोज डाउन किए, जैसे ही किविका के पास बॉल आती थी they were closing down the channels, they were going in for the tackles, and उन्होंने हर एक सेकंड बॉल जीती है। एंड आप देखो यार, ओलिवियर जिरू भले ही गोल स्कोर ना किया हो, लेकिन आपको पता चलता है यार कि ओलिवियर जिरू की जो प्रेजेंस है बॉक्स के अंदर वो कितनी लीथल है। एंड यहाँ पर आपके मतलब यार जो गोल स्कोर किया है ब्राहिम डियास की, आप पहले बॉल कैरी देखो यार, बेहतरीन, और उसके बाद बेहतरीन फिनिश वहाँ पे। एंड यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे जो रफाएल लियो को चांस मिला था, उसने बंदे ने अपने हाफ में बॉल जीती, पूरी बॉल कैरी करके ले गया, बट कन्वर्ट नहीं कर पाया। I think मिलान ने बहुत अच्छे चांसेस क्रिएट किए, चांसेस आपके Napoli ने भी क्रिएट किए थे। सोचो शुरू के पंद्रह मिनट में ही आप आठ शॉट ले, ले ले रहे हो और मिलान को बिल्कुल बैकफुट पर ढकेल दिया है। लेकिन बात वो है कि उन आठ शॉटों में आपने कितने बार कीपर को टेस्ट किया, एंड बात ये भी है कि आपने क्या कोई भी एक ऐसा एक्चुअल चांस बनाया जिस पे आप गोल स्कोर कर पाते, क्योंकि सेकेंड हाफ में Napoli ने स्पेसेस में जाने की कोशिश ज़रूर की, लेकिन they were not good enough. And भाई AC Milan came with a plan and AC Milan delivered. और सोचो यार, मतलब I am just I am just trying to create a hypothetical situation. What if Real Madrid goes, goes into the final from this bracket and AC Milan goes into the final from this bracket? And there could be, अगर यहाँ पर Napoli ओवरटर्न नहीं कर पाती है, क्योंकि देखो अगले मैच में तो बोल ही दिया भाई प्रेसिडेंट ने Napoli के कि ओसिमेन विल बी फिट, तो ओसिमेन खेलेगा। अगर उसके बावजूद AC Milan Napoli को हरा देती है एंड अगर यहाँ से फिर आपकी इंटर मिलान क्वालिफाई करती है, तो you will have a Milan derby in the Champions League semifinal. I mean the, the amount of hype that fixture would, would create. And ये सोचो यार कि कितने टाइम के बाद आपकी एक मिलान टीम आपके चैंपियंस लीग के फाइनल में खेलेगी। 2010 वाज द लास्ट टाइम जब इंटर मिलान फाइनल खेली थी, और दो हज़ार जो छः में, सात में जब जीती थी आपकी AC Milan अगेंस्ट Liverpool, उसके बाद उन्होंने फाइनल खेला नहीं है। भाई it's a very huge occasion, क्योंकि दोनों मिलान टीम्स अभी लीड में अपने अपने ओपोनेंट के अगेंस्ट, तो there could be a possibility. And यहाँ पर Napoli ने डेफिनेटली कल लेट डाउन किया है। आपके ज़ेम्बू अंगीजा की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी, उसके बाद उन्होंने रेड कार्ड भी ले लिया, तो अगले लेग में जाते में आपके पास एंगीजा भी नहीं होगा। तो बैकफुट पर ऑलरेडी मिलान है, क्योंकि उनका इंजरी से वापस आता वो ओसिमेन होगा, अब वो कितना फिट होगा कितना लीथल होगा ये तो हमें नहीं पता है। और बिना ओसिमेन के लगातार दो मैचेस मिलान ने हराए हैं यहाँ पर Napoli को, तो डेफिनेटली भाई ओसिमेन की कमी साफ साफ दिख रही है। एंड किंगमिन जे की परफॉर्मेंस भी अगले अगले लेग में किंगमिन जे भी नहीं होंगे कि उन्होंने भाई जो अपना येलो कार्ड उनको नहीं लेना था वो ले लिया है, तो is going to miss the second leg. Napoli बहुत बैकफुट पे अगले फिक्सर के लिए, एंड AC Milan को जो करना था उन्होंने बखूबी तौर पे किया, लीड लिए गेम में, अगले लेग में जाकर वो मचा सकते हैं धूम। अब बात करते हैं मैड्रिड वर्सेस Chelsea की। स्कोर लाइन दिखा रही है टू नील, ठीक है। मैच हम लोग देख रहे थे भाई, बोर हो गया मैं तो सही बताऊं, क्योंकि मैड्रिड ने बहुत आसानी से Chelsea को ओपन किया। वो चाहते तो चार पांच गोल मार सकते थे, लेकिन मैड्रिड ने ना चांसेस उतने बनाए नहीं। और एक चीज़ ज़रूर देखी हमने Chelsea की तरफ से कि शुरुआत बहुत पॉजिटिव की थी, मतलब स्टार्ट में ना जब शुरू में पहला चांस बना दिया तो दूसरे ही मिनट में जब जॉ फीलिक्स बॉल लेके भाग रहा था, मैंने कहा भाई अगर इन्होंने पहला गोल स्कोर कर दिया, ये तो आउट ऑफ द सिलेबस वाला क्वेश्चन आ गया, जहाँ पर हम एग्जाम के बाद अपने दोस्तों से बैठ के डिस्कस करते थे, अब साला उनको आंसर पता होता था और हमें पल्ले ही नहीं पड़ता था, क्योंकि यहाँ पर हम तो प्रिपेयर करके नहीं गए थे उस चीज़ के लिए, मैड्रिड भी प्रिपेयर करके नहीं गई थी उस चीज़ के लिए कि भाई ये जॉ फीलिक्स जो अभी तक गोल स्कोर नहीं कर रहा है ये कैसे आ गया हमारे फाइनल थर्ड तक। बट डेफिनेटली भाई उसके बाद जैसे ही जैसे गेम आगे बढ़ा है, कामाविंगा की परफॉर्मेंस, मॉड्रिच की परफॉर्मेंस, क्रूज की परफॉर्मेंस, वेलवर्दे की परफॉर्मेंस, डेविड आल्बा की परफॉर्मेंस, मिलिटाओ की परफॉर्मेंस, एंड उस उधर भाई लेफ्ट विंग पर और राइट विंग पर जो लेनी देनी कर रखी थी ना विनीशियस जूनियर और रॉड्रिगो ने, लाजवाब। एंड वंस अगेन भाई किंग करीम, रमदान का करीम जो है वो अलग लेवल पे खेल रहे हैं। There is no better centre forward जब रमदान का महीना चल रहा हो then Karim Benzema. And I am not even hyping him भाई, that is a clear state of fact. क्योंकि यहाँ पर आप देखो लास्ट ईयर भी यही हुआ, इस साल भी यही हो रहा है। एंड डेफिनेटली भाई Chelsea बहुत बैकफुट पर है। बेन चिलवेल ने येलो का वो रेड कार्ड ले लिया है, तो उनके पास अगले लेग में बेन चिलवेल नहीं होगा। आपके वेस्ली फोफाना ने तो अर्ली येलो कार्ड ले लिया था, तो वो ऑलरेडी बैकफुट पर आ गए थे। Chelsea खेली बहुत खराब to be very honest. And with each game ना Chelsea आपको एक, जैसे कल आपके ड्रॉग बाबा ने ट्वीट भी किया, with each game week you are seeing a new low, क्योंकि Chelsea में इंप्रूवमेंट दिख नहीं रहा है। हाँ एक चीज़ ज़रूर थी कि आपका कांटे और आपका Enzo Fernandez, they were play you know they they were playing some fantastic football in the midfield. लेकिन वही वाली बात है कि जब कनेक्टिविटी ही नहीं है आपकी, बैकलाइन कॉम्प्लीमेंट नहीं कर रही उस चीज़ को, आपका फ्रंट लाइन कॉम्प्लीमेंट नहीं कर रहा है उस चीज़ को। अब पता है बहुत बार ऐसा हुआ गेम में, आपने भी नोटिस किया होगा कि Chelsea के पास बॉल है, Chelsea वाइडर एरियाज में बॉल लेके चली गई, लेकिन Chelsea को पता ही नहीं कि अब उसके बाद करना क्या है, क्योंकि सामने आपके पास लुकाकू जैसा, ओसिमेन जैसा। अब देखो लुकाकू को मैं ये नहीं बोला कि लुकाकू is a world class, मतलब वो वाला प्लेयर के कन्वर्ट कर देगा जैसे हालैंड वालैंड करते हैं, बट लुकाकू की प्रेजेंस फील होती है, कम से कम आप ट्राई करते हो क्रॉसेस डालने के लिए। Joao Felix is is not the number nine, and यहाँ पर आपका स्टर्लिंग भी नंबर नाइन नहीं है, काय हावर्ट्स भी नंबर नाइन नहीं है। कल काय हावर्ट्स को स्टार्ट नहीं दिया गया, स्टर्लिंग को दिया गया। बट अल्टीमेटली यार बात वहीं आके रुकती कि Chelsea गोल स्कोर करे कहाँ से, क्योंकि Chelsea के पास कोई ऐसा प्लेयर है ही नहीं जिसके ऊपर वो अपनी निगाह बनाए और कहें भाई नहीं यार this guy is going to give me goals. And इसीलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है Chelsea के लिए कि अगले ट्रांसफर विंडो में या तो लुकाकू को रोको, चाहे कुछ भी करो, मतलब ऐसा ऐसा है कि बेशरम बन जाओ, ठीक है, बोल दिया बंदे ने बोल दिया, क्योंकि इंटर मिलान तो नहीं रोकने वाली उसको, आएगा Chelsea वापस, अगर नहीं खरीद रहा है उसको कोई, भाई give him game time, make full use of him, and चाहे नागल्समैन आए चाहे आपका लुइस एनरिक आए, he can make him work in this Chelsea system. बात अगर मैं यहाँ पर अगर अब मैड्रिड की करूँ, देखो मैड्रिड चैंपियंस लीग आता है, मैड्रिड के अंदर का जो एक वो दानव होता है ना वो जाग जाता है। एंड कल रात में वही दानव देखने को मिला, लेकिन वो दानव थोड़ा सा सॉफ्ट था, उसको पता चल रहा था यार कि ये सामने वाली टीम में ना एक मतलब ये ये सामने वाली टीम पहले ही मरी हुई है। जैसे शिकारी जब शिकार करने जाता है, जैसे शेर शिकार करता है ना, तो वो देख लेता है यार डरे हुए को क्या डराना, खेल खत्म करो। उन्होंने पहला गोल स्कोर किया, फिर असेंसियो को बुलाया, असेंसियो ने एक रापचुंडस सा शॉट लिया एंड बॉल नेट के अंदर। अब आप ये, अब पता है मैं ना जब स्टेटमेंट्स पढ़ता हूँ मैड्रिड प्लेयर्स की, जो अभी यंग ब्राज़ीलियन प्लेयर्स आए हैं, जैसे कि आप ब्राज़ीलियन क्या साउथ अमेरिकन प्लेयर्स की आप स्टेटमेंट्स पढ़ो, वेलवर्दे ने कहा कि भाई जब तक मैं मर नहीं रहा तब तक मैं नहीं छोड़ रहा Real Madrid. विनीशियस कह रहा है भाई this is the greatest club, मेरा बस चले मैं लाइफ टाइम कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दूं। रोड्रिगो कह रहा है भाई मेरा बस चले मैं लाइफ टाइम कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दूं। भाई यही तो प्लेयर्स चाहिए होते हैं क्लब के लिए, चाहे आप किसी भी क्लब की बात करो, कि जो आपके क्लब के लिए सब कुछ करने को तैयार है। They they respect the club, they respect the heritage and they want to be part of that history, they want to create new history with the club. अभी ऐसे बहुत कम प्लेयर्स मिलेंगे आपको अपने क्लब में। Chelsea की अगर आप बात करो, probably you will say Reece James, probably you will say Thiago Silva, Kante, but how many of those players the rest of the squad, in the rest of the squad you can actually name कि भाई नहीं this guy I can trust this guy, this guy can take the team into the next level. I think it will be very hard to find. And यहाँ पर अगर आप बात करो यूनाइटेड के केस में भी, तो येस कैसेमीरो आया है, लिसांड्रो आया है, ब्रूनो है आपके पास, रैशफोर्ड वगैरह है, बट अभी भी ना एक पूरी टीम जो एक उस तरीके से खेलती है यार विद यूनिटी। जैसे अभी आप इस साल की बारसा देखो, they are unity, they are united. चाहे आप अराहो की बात करो, चाहे आप कुंडे की बात करो, चाहे आप बाल्डे की बात करो, इवन जो खेल भी नहीं रहे हैं, जैसे कि प्लेयर्स लाइक जॉर्डी अल्बा जो कभी कभार फीचर करते हैं, but they still have that spirit in them that I am playing for Barcelona, I have to represent this club in the best possible manner. और भाई यही एक रीज़न है कि क्यों इन इन क्लब इन प्लेयर्स के साथ ना क्लब एक स्पेशल कनेक्शन फील कर लेता है, आपका फैन बेस एक स्पेशल कनेक्शन फील करता है। एंड डेफिनेटली सिर्फ ऐसे नहीं कि वो बातें कर रहे हैं, फुटबॉल पिच पर डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हैं। रॉड्रिगो भाई, आई एम टेलिंग यू, अगर रॉड्रिगो को अगली साल अगर एंचेलोटी जाता है ना और ऐसा मैनेजर आ गया जो फोर टू थ्री वन खिला दे और रॉड्रिगो को नंबर टेन यूज़ कर दे, तुम ये मान के चलो अगर कोई भी world class number nine sign कर लिया मैड्रिड ने, भाई उसके वादे न्यारे हो जाएंगे, क्योंकि उसके पास एक ऐसा प्लेयर आएगा जो कि उसको स्पेस बना बना के देगा, भाई थाली में परोस परोस के देगा। विनीशियस जब रॉड्रिगो नंबर टेन आता है ना, विनीशियस एक अलग मोड में जाता है। That's how good Rodrygo is. सब लोग हमेशा बात करेंगे कि भाई वेलवर्दे यार क्या लीडर है, ये है वो है। It it is always about Rodrygo कि भाई रॉड्रिगो क्या कर रहा है पिच के ऊपर, और रॉड्रिगो अगर अच्छा कर रहा है तो बेंजेमा को मदद मिलती है, आपके विनीशियस को मदद मिलती है। एंड डेफिनेटली कल तो विनीशियस खा गया भाई रीस जेम्स को। रीस जेम्स को क्या मतलब उनका पूरा बैकलाइन ही खराब था, खराब इन द सेंस कि फोफाना ने अर्ली येलो ले लिया, बैकफुट पर वो चले गए। एंड डेफिनेटली भाई कामाविंगा, भाई देखो मैंने मैंने बहुत सारे प्लेयर्स देखे हैं, अभी बहुत सारे और भी प्लेयर्स हैं इनकी बात होती है, मुसियाला की बात होती है, आपके गावी की बात होती है, आपके आपके बेलिंगम की बात होती है। Not bringing Pedri into this conversation because Pedri is above them, मतलब in terms of maturity at such a young age and जो उसका गेम सेंस है। बट भाई वर्सेटैलिटी देख रहे हो आप कामाविंगा की, the guy is playing as a left back, the guy is playing as a centre back, oh sorry not centre back, the guy is playing as a CDM, the guy is playing as, playing as a centre mid. He is playing everywhere in the field and he is delivering top class performances week in week out. Modric तो देखो यार, मॉड्रिच ने लास्ट ईयर भी Chelsea के अगेंस्ट गेम पलटा था। Modric last night was also fantastic, Kroos was fantastic. You know you talk about Carvajal as well, शुरू में डर लग रहा था कार्वाहाल को देखकर, बट कार्वाहाल का ही वो पास था जिसमें पहला गोल निकल कर आया जो बेंजेमा ने स्कोर किया था। And then ultimately second goal तो भाई असेंसियो ने क्या बेहतरीन शॉट लेकर you know score किया था। आई थिंक मैड्रिड बहुत गोल स्कोर कर सकती थी क्योंकि जितने बार एक्सपोज हुई है Chelsea उस पर मैड्रिड ने कैपिटलाइज नहीं किया। Chelsea are still in the game because they have got Stamford Bridge advantage, लेकिन they need to find goal scorer. They are not scoring goals, it's not helping them. And अगर वो ऐसा खेलेंगे तो भाई मैड्रिड ड्रॉ भी कर जाएगी ना, इतना बोरिंग अगर हाफ भी खेल के, मतलब अगर वो ड्रॉ भी कर जाएंगे उन्हें फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो इट्स ऑल अबाउट कि Chelsea को अब क्या करना है यहाँ से, Chelsea कैसा खड़ा होती, कैसे खड़ी होती, खड़ा तो मेरा हो जाएगा अगर मैं आज यूनाइटेड को सात पाँच मतलब पाँच छः गोल मारता देख लूँ, वो बात अलग है। लेकिन हाँ भाई, माने के बारे में आपकी क्या राय है वो बताइए कमेंट सेक्शन में। क्या लगता है भाई, क्या हमें मिलान डर्बी देखने को मिलेगी सेमीफाइनल में, क्या Napoli वापस आ सकती है गेम में, वो बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में। एंड डेफिनेटली अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि बहुत कंटेंट आ रहा है तुम्हारे लिए हरामजादों, बहुत।